बलेवुड में नब्बे के दशक की सबसे खुबसूरत अभिनेत्रियों की बात की जाए तो इसमें नगमा का नाम भी सामने आता है नगमा ने वर्ष 1990 में सल्मान खान की फिल्म बागी एरे बेल फ़र लव से अपन बलेवुड डेव्यू किया था नगमा हिंदी फिल्मों के आलावा तेलगू, बंगाली, मल्यालम, भोजपुरी, कनड, पंजाबी, मराठी हर प्रकार की फिल्में कर चुकी है उन्होंने अपने फिल्मी करियर में अब तक 100 से भी ज्यादा फिल्मों में काम किया है नगमा की निजी जिन्दगी की बात की जाए तो बता दें कि नगमा के 300 एली बेहने भी हैं जिसमें से उनकी छोटी बेहन जोतिका हमेशा सुर्खियों में रहती है बतादे की नगमा की बेहन जूतिका के पती सूरिया आज साउथ फिल्मों के जाने माने अभिनेता है सूरिया को टॉली ओड में उनकी दमदार बड़ी और जबरदस्ट एक्शन के लिए जाना जाता है सूरिया ने अपना फिल्मी डेब्यू वर्ष 1997 में फिल्म निरोकुन इर से किया था सूरिया तमिल, तेल गुआ और कंणर फिल्मों के साथ साथ बॉलिवूड फिल्मों में भी नजर आ चुके हैं बता दें की सूपर हिट बॉलिवूड फिल्में सिंगहम और गजनी सूरिया की फिल्मों की ही कौपी हैं जी की साथ में पहले ही इस नाम से रिलीज की जा चुकी है सूरिया को उनके दमदार अभिने के लिए फिल्म फियर और तमिलनाडू स्टेट अवार्ड से लेकर कई नामी अवार्ड से नवाजा जा चुका है इतना ही नहीं सूरिया की फिल्म को नाशनल अवार्ड भी मिल चुका है आज सूरिया साउथ के सबसे उभरते हुए सितारे के रूप में आगे बढ़ रहे हैं जो की निश्चित ही आने वाले समय में बोलेवुड में भी अपनी पहचाना बना लेंगे